Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। Magnet brains आपके लिए 100% फ्री एजुकेशन लेकर आता है। अब आपकी पढ़ाई के लिए हम बुक्स भी लेकर आ रहे हैं, यानी कि बुक्स और ई बुक्स लेकर आ रहे हैं। ये बुक्स और ई बुक्स जो हैं आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के सभी सब्जेक्ट्स के लिए मिल रही हैं। इनको हमने बहुत ज़्यादा अच्छा करने के लिए अलग-अलग कैटेगरीज में डिवाइड किया है ताकि आपको सुविधा हो पढ़ने के लिए। जैसे कि हम थ्योरीज पढ़ते हैं तो एक हमारी बुक हो जाएगी थ्योरी बुक। हम जो है आपके एमसीक्यूज़ करते हैं तो एक बुक हमारी पूरी एमसीक्यूज़ की बुक हो जाएगी। फिर एक हमारी जैसे हम सैम्पल पेपर्स करते हैं, टेस्ट पेपर करते हैं, तो उस तरीके से एक सैम्पल पेपर बुक हो जाएगी। तो इसलिए अलग-अलग कैटेगरीज की हमारे पास बुक हमने आपके लिए रेडी करी है। इन बुक्स को लेने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक फॉर्म दिया गया है, उसे आप फिल करके सबमिट करिए। हमारे टीम मेंबर आपसे जल्द ही कॉन्टेक्ट करेंगे। आते हैं आज के वीडियो पे। आज का वीडियो है हमारी क्लास 4th के hindi vyakaran का टॉपिक है अनुच्छेद, सॉरी anuched lekhan जो हमने किया था लास्ट टाइम, जो हमने अनुच्छेद लेखन किया था ना, उसी की हम आज प्रैक्टिस करेंगे। अब ये अनुच्छेद लेखन जो हम प्रैक्टिस करने जा रहे हैं, ध्यान रखिए हमने क्या बोला था, जितना हम लिखेंगे उतना ज्यादा हम अच्छा कर पाएंगे, ठीक है ना। क्योंकि हम अगर प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो क्या होता है, हमसे गड़बड़ियां होती हैं, हमसे चीज़ें बिगड़ जाती हैं। जैसे हमारी राइटिंग बिगड़ेगी, हमसे मिस्टेक्स होंगी, ग्रामेटिकल मिस्टेक होगी, हम चीज़ों में विराम चिन्हों को नहीं लगाएंगे, ठीक है, हम बहुत ज़्यादा लिख नहीं पाएंगे, तो इसलिए बहुत सारी हमसे मिस्टेक होंगी। इसलिए प्रैक्टिस करना जितना लिखने के लिए। तो हमने जब ये अनुच्छेद लेखन की व्याख्या करी थी तो हमने 5 अनुच्छेद किए थे। अब चलिए फटाफट और अनुच्छेद कर लेते हैं ताकि हमें और अंदाज़ा हो जाए कि हम इसको कैसे करेंगे। तो सबसे पहला हमारे पास जो टॉपिक आ रहा है वो है विद्यालय में मेरा पहला दिन, यानी कि जब आप फर्स्ट डे स्कूल गए तब आपके साथ क्या-क्या हुआ, आपको वो यहाँ पर लिखना है। तो अब जब आप गए थे, अगर आपको वो याद है ना, तो अब आप वो लिखना, ठीक है। कैसे लिख रहे हो, जब हम पहुंचे स्कूल एडमिशन हुआ तो क्या-क्या हुआ। तो देखिए, विद्यालय में मैंने दूसरी कक्षा में प्रवेश लिया, यानी कि सेकंड क्लास में। वह दिन मुझे आज भी याद है। जब मैं सुबह सुबह स्कूल पहुंचा तो सभी सहपाठी मुझे हैरानी सी की नजर से देख रहे थे। मैं भी अपने आप में शर्म महसूस कर रहा था। वे सब आपस में घुल मिल रहे थे पर मुझसे कोई बात नहीं कर रहा था। भाई पहले दिन तो जब हम अनजान होते तो हमसे कोई बात नहीं करता ना, उसी तरीके से धीरे धीरे एक दो लड़के मेरे पास आए। उन्होंने मेरा नाम पूछा और मुझसे मित्रता कर, मित्रता करके करने के लिए बात करने लगे। धीरे धीरे बाकी लड़के भी आ गए। आधी छुट्टी की घंटी बजी, आधी घंटी मतलब लंच ब्रेक की जो बेल बजती है वो। उन्होंने अपने साथ खाना खाने के लिए बुलाया। फिर हम खेल के मैदान में गए।
मैं अपने मित्रों को पसंद करने लगा, हम लोग अच्छे मित्र बन गए। तो मतलब क्या हुआ, लंच ब्रेक में हमारी अच्छी जो है फ्रेंडशिप हो गई। फिर आधी छुट्टी समाप्त होने पे यानी कि लंच ब्रेक ओवर होने पर हम सब कक्षा में अपने अपने स्थान पर बैठ गए। थोड़ी देर बाद हमारी गणित की अध्यापिका यानी कि मैथ्स टीचर आई। उन्होंने मुझसे मेरा नाम पूछा और कक्षा के शेष छात्रों को मुझे सहयोग देने के लिए कहा। होता है ना, जब टीचर आती है तो सभी न्यू स्टूडेंट से सबका नाम पूछती है ना, तो उसी तरीके से नाम पूछा और उन्होंने बोला कि सभी बच्चे इसको हेल्प करेंगे। मुझे यह सब बहुत अच्छा लगा। मैं अपने मित्रों को पसंद करने लगा। मुझे प्रतिदिन स्कूल आने में मजा आने लगा। विद्यालय का वह प्रथम दिन मैं कभी नहीं भूल सकता। तो अब आपके साथ फर्स्ट डे जो हुआ हो ना, आप यहाँ पर उसको लिखेंगे। मैं क्यों लिखने के लिए बोल रही हूँ, आपको प्रैक्टिस करनी, ये नहीं कि ये देखकर हमने लिख लिया, नो, आपके साथ जो पहले दिन हुआ था अब आप उसको लिखेंगे। हम्म नेक्स्ट टॉपिक देखिए क्या है, पुस्तक मेला यानी कि बुक फेयर। बुक फेयर लगते हैं ना, तो कभी आप अगर बुक फेयर गए हो तो आपने वहां क्या क्या देखा, क्या खरीदा, क्या किया, वो सारी चीजें आपकी। और अगर नहीं गए हो तो नेक्स्ट टाइम जब बुक फेयर लगेगा तो मम्मी पापा से बोलिएगा कि मुझे लेकर चलिए, ठीक है ना। तो बुक फेयर बहुत ही काम की चीज होती है, हमेशा जाना चाहिए जब भी कहीं लगे। तो क्या है, हमारे शहर में एक पुस्तक मेला लगा। कल रविवार था, मैं अपने पिताजी और छोटी बहन के साथ उसे देखने गया। मेले में मेरे जैसे बहुत से बच्चे आए, उसमें पुरुष और महिलाएं भी थी। वहां कौन-कौन आया था हमने बताया। मेले में पुस्तकों के कई खंड थे यानी कि सेक्शंस थे। एक खंड में इतिहास और भूगोल की पुस्तकें यानी कि हिस्ट्री और ज्योग्राफी की बुक्स थी। दूसरे खंड में विज्ञान और गणित की यानी कि साइंस और मैथ की बुक्स थी। तीसरे खंड में कहानी, उपन्यास और कविताओं की पुस्तकें थी तथा चौथे खंड में धार्मिक पुस्तकें थी। पिताजी हमें हर खंड में लेकर गए। उन्होंने सभी खंडों की जानकारी दी कि इस भाई इस खंड में ये है, इस खंड में ये है, इस तरीके से। मुझे विज्ञान और गणित का खंड बहुत पसंद आया, यानी मैंने विज्ञान और उसके जादू नाम की पुस्तक खरीदी। मेरी बहन ने प्रेमचंद की कहानी की दो पुस्तकें खरीदी। हम लगभग दो घंटे तक पुस्तक मेला देखते रहे। कई पुस्तकें सचमुच बड़ी अच्छी थी। मैं चाहता हूं कि मेरे पुस्तक मेले हर वर्ष लगे, ऐसे पुस्तक मेले हर वर्ष लगे। लोगों को पुस्तकों से परिचित कर, करवाना अत्यंत आवश्यक है। तो मतलब इस तरीके से बुक फेयर में क्या क्या था आपने देखा वो, फिर आपने वहां से क्या परचेज किया वो, आपकी बहन ने क्या परचेज किया या पापा ने क्या परचेज किया ये लिखा, और ये क्यों आवश्यक है आपने लास्ट की टू लाइंस में ये चीज भी बता दी। तो इस तरीके से बुक फेयर क्यों जरूरी होता है हमने ये लिखा।
अब आते हैं तीसरा टॉपिक, किसान। किसान बहुत ज़रूरी होता है हम लोगों के लिए, तो उनके बारे में हम यहाँ पर क्या जानते हैं, क्या समझते हैं, वो लिखेंगे। क्या दिया है, हमारे देश का किसान हमारे लिए वरदान है, क्योंकि देखिए हम खाना जो खाते हैं ना वो उन्हीं की मेहनत से हमको मिलता है। वह हमारे लिए अनाज तथा साग सब्जी पैदा करता है। किसान गांव में रहता है। हमारे देश के अधिकतर किसान गरीब हैं। उनके घर छोटे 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 और कच्चे होते हैं। वे गाय, बैल, भैंस आदि जानवर पालते हैं। किसान अपने बच्चों को गांव की पाठशाला में पढ़ाता है। किसान बड़े सवेरे उठकर जानवरों का ध्यान रखता है, उन्हें चारा खिलाता है। तो जो कुछ आप जानते हो वो लिखेंगे। सूर्योदय से पहले वह हल बैल लेकर खेत में पहुंच जाता है। कई किसान आधुनिक उपकरण भी रखते हैं। किसान बड़ी खुशी से सभी त्योहार मनाता है। वह भगवान की पूजा व कीर्तन भी पूरी श्रद्धा से करता है। ढोलक व मंजीरा बजाकर वह इसका आनंद लेता है। किसान धरती का सच्चा सपूत है और हमारा अन्नदाता है। तो किसान क्या-क्या करते हैं भाई, अगर आप किसान की फैमिली से रिलेटेड हो तो आप आसानी से लिख सकते हो। जो लोग रिलेटेड नहीं हैं वो थोड़ी जानकारी एकत्र करिए। ऐसा नहीं है कि आप किसानों के बारे में नहीं जानते होंगे, तो जितना कुछ आप जानते हो उसको कलेक्ट करके आप यहाँ पर एक पैराग्राफ में बांधेंगे। नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास में, उस दिन जब मेरी स्कूल बस छूटी। कभी आपके साथ हुआ ऐसा कि आपकी स्कूल बस छूट गई हो? क्यों छूटी, किस कारण से छूटी, ये कारण, तो इन सभी के साथ आप यहाँ पर एक पैराग्राफ लिखेंगे। तो अब देखिए यहाँ पर इस बच्चे की स्कूल बस क्यों छूटी, क्या था। एक दिन अध्यापिका ने मुझे ढेर सारा गृह कार्य दिया, मतलब होमवर्क दिया। घर पहुंचकर मैंने अपना बस्ता यानी कि बैग रखा। यह निश्चय किया कि पहले खेलने के लिए जाऊंगा, फिर लौटकर गृह कार्य करूंगा। मतलब पहले खेल लेते हैं फिर आके होमवर्क कर लेंगे। मैं शाम को खेलने बाहर निकल गया, वहां से लौटकर देर रात तक मस्ती करता रहा। गृह कार्य करने का ध्यान ही नहीं रहा। रात ना जाने कब नींद आ गई। सुबह जब नींद खुली तब अचानक गृह कार्य करने का याद आया। तो किस तरीके से हमने काम को टाला और एंड टाइम तक हमने हम अपना होमवर्क नहीं कर पाए और हमारे स्कूल जाने का समय आ गया। फिर क्या हुआ, गृह कार्य करने का ध्यान आया, मैं झटपट गृह कार्य पूरा करने लगा। गृह कार्य पूरा होने पर जल्दी जल्दी स्कूल जाने की तैयारी करने लगा। तैयार होकर जब बस स्टॉप पर पहुंचा तो बस निकल चुकी थी। क्यों? क्योंकि सुबह हम होमवर्क कर रहे थे, जल्दी तैयार नहीं हुए तो बस छूट गई हमारी। मुझे अपनी गलती पर पछतावा हो रहा था। मैंने निश्चय किया कि अब अपना हर काम समय पर ही करूंगा। मतलब हमें काम को टाल कर नहीं, पहले कर लेना है। भाई होमवर्क है तो सबसे पहले होमवर्क कर लेते हैं, फिर खेल लेंगे, है कि नहीं। अब नेक्स्ट हमारे पास टॉपिक क्या आया है, मेरी प्रिय शिक्षिका, आप सभी की favourite teacher, my favourite teacher. अब कोई स्कूल में कोई ना कोई टीचर्स तो ऐसी होगी जो आपको बहुत अच्छी लगती होंगी या लगते होंगे, तो वो उनके बारे में आपको लिखना है, ठीक है।
मेरे विद्यालय में कई शिक्षिकाएं हैं। पिछले पांच वर्षों से उनमें से कई शिक्षिकाओं ने मुझे पढ़ाया है। वे सभी मुझे अच्छी लगती हैं, लेकिन मुझे श्रीमती सुधा शर्मा सबसे प्रिय हैं। वे हमारी कक्षा अध्यापिका हैं, यानी कि क्लास टीचर हैं। श्रीमती शर्मा एक विदुषी और हंसमुख महिला, विदुषी मतलब बहुत ज्यादा ज्ञानी और जो है वो जॉयफुल नेचर की हैं। देखने में वो बहुत सुंदर हैं, उनका व्यक्तित्व बहुत आकर्षक है, उनकी आवाज़ बहुत साफ है और मीठी है। वे हमें हिंदी पढ़ाती हैं, उनके पढ़ाने का ढंग बहुत अच्छा है। तो वो क्या नाम है, क्या पढ़ाती हैं, कैसा पढ़ाती हैं, सभी कुछ आप इसको मेंशन करेंगे। पढ़ाते वक्त बीच-बीच में वे हमें छोटी-छोटी कहानियां भी सुनाती हैं, यानी कि कोई भी जैसे कोई कोई भी मैटर आया तो उस पर वो कहानी सुनाती है। इस प्रकार पढ़ने में हम सभी की रुचि बढ़ जाती है, पाठ आसानी से याद हो जाता है। वे सभी विद्यार्थियों पर बहुत स्नेह रखती हैं। कक्षा के सभी विद्यार्थी उनका आदर करते हैं। मैंने बड़ी होकर उनकी जैसी अध्यापिका बनना चाहूंगी। तो फेवरेट टीचर कैसी हैं आप सभी की, उनको आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। तो देखिए हमने कितने फटाफट कितने सारे अनुच्छेद किए, तो आपको अभी तक समझ में आ गया होगा कि अनुच्छेद हमें कैसे लिखना है। इसको सही ढंग से करने का तरीका सिर्फ एक ही है कि आप इसको लिखो, प्रैक्टिस करो। जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतना अच्छा आप इसे कर पाएंगे। Magnet Brains अभी तक आपको फ्री एजुकेशन देता आया, क्यों? क्योंकि हम हमेशा ये कोशिश करते हैं कि आपकी पढ़ाई में किसी तरह की बाधा या रुकावट पैदा ना हो। अब इन्हीं बाधाओं को दूर करने के लिए Magnet Brains आपके लिए लेकर आ रहा है बुक्स और ई बुक्स। ये बुक्स जो हैं आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक के सभी क्लासेस के लिए, मतलब सभी सब्जेक्ट्स के लिए मिलेंगी। इनको हमने और ज़्यादा अच्छा बनाने के लिए, ताकि आपकी पढ़ाई में और किसी तरह की परेशानी ना हो, तो इन्हें हमने अलग-अलग कैटेगरीज में डिवाइड किया है। जैसे हम थ्योरी पढ़ते हैं तो हमने क्या एक बुक आपको सिर्फ थ्योरी बुक दे दी है। हम एमसीक्यूज करते हैं तो एक बुक हमारी सिर्फ एमसीक्यूज बुक हो गई। हम सैम्पल पेपर या टेस्ट पेपर करते हैं, सोल्यूशंस करते हैं, तो जैसे हमारी एक बुक सोल्यूशन बुक हो गई, एक सैम्पल पेपर बुक हो गई। तो इस तरीके से कई सारी बुक्स हम आपके लिए अलग-अलग कैटेगरीज में लेकर आए हैं, सिर्फ इसलिए ताकि आपकी पढ़ाई बहुत अच्छी हो सके। अब इस बुक को प्राप्त करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक फॉर्म दिया गया है, उसे फिल करके आप सबमिट कर दो। जब आप सबमिट कर देंगे तो हमारे टीम मेंबर जल्द ही आपसे कांटेक्ट करेंगे। तो बुक प्राप्त भी करिए, क्योंकि इनसे भी आप पढ़ाई अच्छी कर सकते हैं। Thank you for watching, bye bye.